दोस्तों, क्या जब से जियो का रिचार्ज महंगा हुआ है तब से आपके मोबाइल के अंदर सिर्फ 4G चल रहा है, 5G activate ही नहीं हो रहा है। तो कैसे दोस्तों आप जियो ट्रू 5G को अपने मोबाइल के अंदर वापस से एक्टिवेट कर सकते हैं रिचार्ज महंगा होने के बाद, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं, क्योंकि बहुत से लोग दोस्तों परेशान हो गए हैं, उनके मोबाइल के अंदर सिर्फ 4G चल रहा है, 5G on ही नहीं हो रहा है। तो कैसे दोस्तों आप इसे ऑन करेंगे 5G को अपने मोबाइल में और हाई स्पीड में दोस्तों जियो ट्रू 5G को अपने मोबाइल में बिल्कुल फ्री में अनलिमिटेड चलाएंगे, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, अगर आप भी जियो का सिम कार्ड यूज कर रहे हैं और जब से रिचार्ज महंगा हुआ है तब से आपके मोबाइल के अंदर 4G चल रहा है, तो सिर्फ एक बार इस वीडियो को पूरा देख लेना, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो चलिए हम इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने मोबाइल के अंदर जियो ट्रू 5G को एक्टिवेट करेंगे और अनलिमिटेड बिल्कुल फ्री में जो है 5G internet चलाएंगे हाई स्पीड में। अभी फिलहाल हमारे मोबाइल के अंदर भी आप देखोगे तो 4G चल रहा है, जब से रिचार्ज महंगा हो गया है ना, सबके मोबाइल के अंदर 4G चल रहा है। ठीक है, तो कैसे 5G को एक्टिवेट करना है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो इसके लिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल के अंदर प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। सबसे पहले प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च के ऊपर क्लिक करना है और जियो लिखकर आपको सर्च कर लेना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर जियो का एक ऐप आ जाता है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आप देखोगे माई जियो का ये जो ऐप है ये बहुत से लोगों के मोबाइल फ़ोन में पहले से डाउनलोड होगा, लेकिन बहुत से लोगों के फ़ोन में ये डाउनलोड नहीं होगा, तो इसे आपको सबसे पहले डाउनलोड करना होगा, क्योंकि इसी से दोस्तों आप अपने मोबाइल के अंदर जियो ट्रू 5G को एक्टिवेट कर सकते हैं। ठीक है, तो इसे डाउनलोड करने के बाद आपको ओपन कर लेना है। इस तरह से दोस्तों ये जो ऐप है ये ओपन होकर आ जाएगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको करना क्या है, ध्यान से वीडियो को देखना है, यहाँ पर मेन पॉइंट है। ठीक है, यहाँ पर वीडियो स्किप कर दिए तो फिर दोस्तों बाद में पछताओगे, तो यहाँ पर स्किप नहीं करना है। अब ये ऐप ओपन हो जाएगा तो यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर दिया है, मोबाइल नंबर के आगे यहाँ पर एक एरो बना है, तो इसी एरो के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, ओके, तो इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पर दोस्तों दिक्कत हो रहा है, ये जो ऐप है ये स्लो चल रहा है। ठीक है, अब इसके अंदर आप आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके जो है नीचे की तरफ चले आना है। नीचे आओगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक पॉपअप देखने को मिल जाता है जियो ट्रू 5G का, आप यहाँ पर देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेशन यहाँ पर लिखा हुआ आएगा। ठीक है, अभी जो पॉपअप मैसेज है इसी में एक बटन दिया होता है गेट स्टार्टेड, तो इसी गेट स्टार्टेड के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जिसके बाद दोस्तों यहाँ पर ये थोड़ा सा लोडिंग होगा, आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यहाँ पर कॉन्ग्रेचुलेशन लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पर दोस्तों आपके फ़ोन को ये पूरी तरह से जो है स्कैन कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर स्कैनिंग में आप देखोगे तो सबसे पहले यहाँ पर हैंडसेट में यहाँ पर ग्रीन आ चुका है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछता है कि आपका जो मोबाइल है वो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर वर्जन में अपडेट है या फिर नहीं है। यानी आपका मोबाइल अगर अपडेट है, अप टू डेट है, तो यहाँ पर दोस्तों I have updated के ऊपर क्लिक करना है। अगर आपका मोबाइल अपडेट नहीं है तो अपडेट नाउ के ऊपर क्लिक करके अपडेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमारा फ़ोन तो अपडेट है तो यहाँ पर I have updated के ऊपर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद ये भी यहाँ पर ग्रीन हो जाएगा। अब यहाँ पर लास्ट में आप देखोगे तो आता है 5G सेटिंग का। अब ये जो सेटिंग है हमारे मोबाइल के अंदर नहीं हो रखा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं चेक your 5G settings. तो अब हमें 5G settings को करना है, तो उसके लिए हमें गो टू सेटिंग के ऊपर जो है क्लिक करना होगा। अब हम वापस से जो है सेटिंग के अंदर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। अब यहाँ पर दोस्तों ध्यान से देखना कि 5G setting क्या आपको करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क एंड इंटरनेट होता है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर सबसे ऊपर मिल जाता है इंटरनेट, तो इंटरनेट के ऊपर क्लिक करना है। अब जिस सिम में दोस्तों आपका जो है ए, मतलब कि 5G activate करना है, जिस सिम में आपका जियो लगा है 1 या फिर 2, तो उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो हमारे फ़ोन में एक ही सिम है तो हम इसे यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद इस तरह से पूरा का पूरा सेटिंग ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ पर एक सेटिंग दिया होता है प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप, आप देख सकते हैं। इसी प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आप देखोगे तो ये दोस्तों 4G पर सेट रहता है, जिससे दोस्तों आपके मोबाइल के अंदर 5G नहीं चल पाता, 5G activate नहीं हो पाता। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इसे 5G पर सेट करना है। जैसे दोस्तों आप इसे 5G पर सेट करेंगे, आपके मोबाइल के अंदर जियो ट्रू 5G activate हो जाएगा। आप देख सकते हैं 4G की जगह यहाँ पर 5G show होने लग गया, ठीक है। यानी हमारे मोबाइल के अंदर 5G यहाँ पर एक्टिवेट हो चुका है। अब चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप जो है जियो ट्रू 5G को बिल्कुल फ्री में अनलिमिटेड चलाएंगे। तो उसके लिए वापस से दोस्तों आपको क्या करना है, माई जियो ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पर नंबर के आगे जो एरो है इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखोगे तो लिखा हुआ आएगा अनलिमिटेड ट्रू 5G और कितना आपको मिला है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। यानी हमारे मोबाइल के अंदर अनलिमिटेड ट्रू 5G जो है एक्टिवेट हो गया है। अब हम आसानी से अनलिमिटेड जो है jio 5G को इस्तेमाल कर सकते हैं, समझ गए। अब दोस्तों अगर आपके मोबाइल के अंदर ये पूरा ट्रिक करने के बाद भी जियो ट्रू 5G activate नहीं होता है तो ऐसे में आपको क्या करना होगा, चलिए वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पर रिचार्ज का ऑप्शन दिया है, तो रिचार्ज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर दोस्तों आपका पूरा का पूरा जो recharge plan है ना ये ओपन होकर आ जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आपको ये चीज चेक करना है, आपने जो रिचार्ज करवाया है वो 5G वाला है या फिर नहीं है, क्योंकि जब से रिचार्ज महंगा हो गया ना, पहले तो 299 में भी दोस्तों आपको 5G internet मिल जाता था, लेकिन दोस्तों अब जो 5G का सबसे सस्ता recharge plan है ये 349 का है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। यानी 349 से अगर कम प्राइस वाला कोई भी आप रिचार्ज करवाते हैं तो आपको जियो ट्रू 5G नहीं मिलेगा। आपके मोबाइल के अंदर भले ही आपका फ़ोन 5G है लेकिन जो नेट है वो 4G चलेगा, समझ रहे हो। तो यहाँ पर आपको चेक करना है कि आपने कौन सा रिचार्ज कराया, यानी कि अगर आपने दो जीबी पर डे वाला करवाया है तो 100% आपको 5G मिल जाएगा। लेकिन अगर आप यहाँ पर जैसे कि देखो 1.5G वाला सेलेक्ट कर लेते हैं, इसे हम यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं, तो कहीं पर भी दोस्तों यहाँ पर 5G लिखा हुआ नहीं आ रहा है, ठीक है। चाहे आप कितने का भी रिचार्ज करवा लो, कहीं पर भी दोस्तों आप देखोगे तो 5G नहीं लिखा हुआ आ रहा है। अगर यहीं पर आप two G B per day select कर लेते हो तो यहाँ पर ट्रू 5G, true 5G देख सकते हैं, ट्रू 5G, true 5G लिखा हुआ आ रहा है। यानी कि दो जी बी या फिर इससे जो बड़ा वाला प्लान है उसमें दोस्तों आपको 5G internet मिलेगा। लेकिन अगर डेढ़ जी बी, एक जी बी पर डे वाला अगर आप करवाते हैं तो आपके जो है 5G internet आपको नहीं मिलेगा, तो आप बिल्कुल फ्री में जियो ट्रू 5G को नहीं चला सकते। इस बात का आपको ध्यान रखना है, समझ गए कि कौन-कौन लोग दोस्तों अपने मोबाइल के अंदर जियो ट्रू 5G को एक्टिवेट कर सकते हैं और चला सकते हैं, ठीक है। तो अगर आपको दोस्तों यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।